Hello dear student, uh, welcome to your channel SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL and myself Doctor Rahul Kumar. So dear student, कैसी आप लोगों की पढ़ाई चल रही है? और मैं जो बात कर रहा हूँ कि फिजिक्स की पढ़ाई खासकर 11th क्लास के स्टूडेंट, क्योंकि मैं इसीलिए पूछ रहा हूँ ना क्योंकि 11th क्लास के स्टूडेंट अभी तक एक्टिव नहीं हो रहे हैं पढ़ाई में। मैं जैसा कि परफॉर्मेंस में से लग रहा है कि पढ़ाई में अभी तक मन नहीं लग रहा है, लेकिन बच्चों मैं आप लोगों से कहूँगा कि 11th क्लास की पढ़ाई को जल्दी से जल्दी आप लोग स्टार्ट कीजिए, पूरे मन से कीजिए। आज की जो टॉपिक हम लोग शुरू करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं इसीलिए आप लोगों को बोल रहा हूँ क्योंकि जो लास्ट क्लासेस हम लोगों की हो चुकी है जिसमें वेक्टर्स के बारे में आप लोगों को जानकारी दी गई थी, वेक्टर्स। सो देखिएगा डियर स्टूडेंट, यदि आप लोग अभी तक वेक्टर्स को नहीं पढ़े हैं तो आप लोग मेरे चैनल में जा सकते हैं। जो अभी तक न्यू स्टूडेंट यदि आप लोग हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में जा करके जो वन बाय वन करके वेक्टर्स और इससे भी यदि पहले की वीडियोज नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप लोग देखिए जा करके, सारे वीडियो आपको अवेलेबल मिल जाएगी। क्योंकि आज जो हम लोग जो क्लास शुरू करने वाले हैं KINEMATICS. सो KINEMATICS में एक्चुअली हम लोगों को वेक्टर्स की जानकारी चाहिए। सो वेक्टर की जानकारी के बिना आप लोगों को KINEMATICS थोड़ी समझ में नहीं आएगी, क्योंकि हम लोग को डायरेक्शंस की यहाँ पर जरूरत पड़ेगी। तो डायरेक्शंस हम लोग को vector quantities, वेक्टर्स के बारे में। सो डियर स्टूडेंट, आप लोग जो है कि लास्ट लेक्चर को जरूर देखिए। और आज हम लोग की क्लास जो शुरू होने वाली है KINEMATICS. सो आते हैं आज की क्लास को हम लोग शुरू कर रहे हैं KINEMATICS, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें जो KINEMATICS की जो है क्लासेस जो चलेगी बच्चों, इसमें मैं आप लोगों को एकदम छोटी से छोटी से लेकर के I I T JEE NEET तक की सारे जो होता है कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को क्लियर कराऊंगा। तो इसीलिए कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं है, आराम से मेरे लेक्चर को समझिए, नोट्स बनाइए, पूरी KINEMATICS जो है एकदम आप लोगों को क्लियर हो जाएगी। तो आते हैं क्लास शुरू करते हैं। ओके सो ओके बच्चों, शुरू करते हैं क्लास KINEMATICS. सो KINEMATICS वर्ड का मतलब हम लोग क्या समझते हैं, ध्यान से देखिएगा। काइनेमा वर्ड से जो ग्रीक वर्ड जो है हम लोग काइनेमा, जिसका मतलब होता है मोशन। तो बेसिकली हम लोग जो KINEMATICS में बात करेंगे मोशंस का बात करेंगे। जैसे हम लोग मैकेनिक्स जो बात करते हैं ना, मैकेनिक्स, तो मैकेनिक्स तो दो पार्ट होती है कि static and dynamics, static and dynamic. तो हम लोग बात यहाँ पर जो KINEMATICS का बात करेंगे तो यहाँ पर आएगी सिर्फ मोशन, रेस्ट का बात नहीं करेंगे, मोशन। सो KINEMATICS मतलब जहाँ पर मोशन का ही बात हम लोग करेंगे। सो KINEMATICS एंड डायनेमिक्स दो चीज हम लोग इसमें दो पार्ट में बांट सकते हैं। तो मोशंस में हम लोग बेसिकली KINEMATICS एंड डायनेमिक्स। तो KINEMATICS में क्या होती है कि the study of the motion of the object without the taking into account the cause of their motion. Motion का जो कॉज है उसको हम लोग को not taking, without taking is called kinematics. लेकिन जब हम लोग डायनेमिक्स का बात करेंगे।
The study of the motion of the object by taking into account the cause of their change of state, rest और मोशन। जब हम लोग को जो चेंज हो रही है, जो स्टेट रेस्ट है या मोशन में जो बात करेंगे, जिसका हम लोग इफेक्ट को चेंज, इफेक्ट को हम लोग यदि लेते हैं तो वो डायनेमिक्स में आती है। वो क्या आती है? डायनेमिक्स में आती है। तो हम लोग की जो फोकस होगी वो है KINEMATICS. तो KINEMATICS का वर्ड का मतलब तो हम लोग समझ गए कि KINEMATICS का मतलब होता है क्या। तो बात होती है कि आप लोग क्या रेस्ट और मोशंस के बारे में जानते हैं पहले, कि रेस्ट क्या होती है, मोशन क्या होती है। तो यदि हम लोग रेस्ट का बारे में बात करते हैं डियर स्टूडेंट, तो हम लोग फिजिक्स में रेस्ट के बारे में हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं कि टाइम के साथ में यदि ऑब्जेक्ट का displacement नहीं हो, जैसे कि सपोज that मैं क्या हूं कि सपोज that, suppose that मैं बताता हूं कि जैसे रेस्ट के बारे में बात करें, ध्यान से समझिएगा। रेस्ट मतलब यहाँ पर यदि कोई ऑब्जेक्ट है, है ना, कोई ऑब्जेक्ट है, अब टाइम के साथ में ये टाइम पास हो रही है, with the passage of time when the body doesn't change their position, यदि पोजीशन को चेंज नहीं करती है अपना पोजीशन को, it's mean that the body will be at rest, the body will be at rest. लेकिन हम लोग यदि मोशन का बात करेंगे, मोशन का बात करेंगे तो मोशन का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे हम, जैसे सपोज that हम मूव कर रहे हैं, हम मूव कर रहे हैं तो क्या हो रहा है कि मेरी पोजीशन चेंज हो रही है, time passes with respect to time. So whenever the body, whenever the body changes their position with respect to time, time के साथ में यदि हम लोग का पोजीशन में चेंज हो, so that is called motion. बात को समझिए, जैसे कोई गाड़ी चल रही है, बात समझिए, गाड़ी तो टाइम के साथ t is equal to T one, T two, T three, तो टाइम इंटरवल में क्या हो रही है, वो अपना पोजीशन को चेंज कर रही है। सो पोजीशन को यदि चेंज करे तो that is called motion, that is called motion. और यदि टाइम पासेस हो रही है, बॉडी में कोई displacement नहीं है, so that is body will be at rest. तो ये सिंपल सा डेफिनेशन आप लोग जो है कि, आ, नाइन्थ क्लास में भी जो है कि बेसिक आप लोगों ने पढ़े हैं, ठीक है, जो रेस्ट क्या होती है, मोशन क्या होती है। तो बेसिकली हम लोग जब मोशंस का बात करेंगे डियर स्टूडेंट, मोशन का जब बात करेंगे तो यहाँ पर हम लोग आज जो बेसिकली जो हम लोग पढ़ने वाले हैं KINEMATICS में, वो वन डायमेंशनल मोशंस के बारे में पढ़ेंगे। तो मोशंस के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो one dimensional, two dimensional and three dimensional motion. बात को समझिए, one dimensional. So one dimensional में हम लोग जो है कि आज फोकस करेंगे वन डायमेंशनल मोशन में। सो वन डायमेंशनल का मतलब हम लोग क्या समझते हैं कि जो सिंपल स्ट्रेट लाइन मोशन, ध्यान से समझिएगा। तो रेस्ट एंड मोशन आप लोग का समझ में आ गया है। ये सब देखिए छोटी छोटी चीजें जो नाइन्थ क्लास में भी पढ़े हैं, उतना हम लोग डीप में जाने से कोई फायदा है नहीं। समझिए सीधा सीधी कि हम लोग रेस्ट का मतलब क्या होता है कि भाई पोजीशन चेंज नहीं करे टाइम के साथ में, पोजीशन चेंज करे टाइम के साथ में मोशन। तो हम लोग जब मोशंस का बात करेंगे यहाँ पर बेसिकली KINEMATICS में हम लोग जो फोकस करेंगे, यहाँ पर जो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं, अभी पहला जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो वन डायमेंशनल मोशन का बात करेंगे। ऐसे हम लोग बता देता हूँ कि जो हम लोग मोशन जो डिस्कस करते हैं वन डायमेंशनल, One dimensional, one dimensional motion, जिसको हम लोग सिंपल क्या बोलते हैं, और स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन और रेक्टिलिनियर लीनियर मोशन, ठीक है। तो वन डायमेंशनल के बारे में आप लोग क्या समझते हैं स्टूडेंट, बताइए तो। जो सीधे, जैसे हम लोग को रेलवे ट्रैक में यदि ट्रेन जो है, जो रेलवे ट्रैक में स्ट्रेट लाइन जा रही है, या कोई गाड़ी ही, कोई कार ही यदि स्ट्रेट रोड में जा रही है, मतलब स्ट्रेट जा रही है, सिंपल स्ट्रेट, कोई टर्न नहीं, कुछ नहीं, स्ट्रेट यदि जा रही है, जैसे ट्रेन जा रही है, कोई स्ट्रेट जा रही है रेलवे ट्रैक में, तो वो क्या होगा, वन डायमेंशनल। वन डायमेंशन का मतलब समझते हैं कि नहीं समझते, बताइए। एक्स के हम लोग कोऑर्डिनेट एक्सिस का बात करते हैं। हम लोग कोई भी कोऑर्डिनेट, जैसे एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, यदि एक्स तो एक्स में ही मूव कर रही है, या वाई है तो वाई में ही मूव कर रही है, और जेड है तो जेड में, आइदर एक्सिस, मतलब कोई भी, कोई भी एक, एक ही एक्सिस में जब मूवमेंट हो, जब एक ही एक्सिस में मूवमेंट हो तो वो कहलाता है वन डायमेंशनल स्ट्रेट लाइन और रेक्टिलिनियर मोशन। बात समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। अब यदि हम लोग टू डायमेंशनल का बात करेंगे, किसका टू डायमेंशनल, जिसको हम लोग बोलते हैं ना टू डी, बोलते हैं ना two dimensional, so two D motion, short में लिख देता हूं, समझ गए होंगे आप लोग। आ, तो देखिए जैसे कि टू डी का बात हम लोग कैसे करेंगे, जैसे फर्श में, जैसे फ्लोर पे है ना, अब इस पे यदि आप लोगों ने कोई बॉल को फेंक दिया ऐसे ऐसे, ठीक है, या कैरम बोर्ड जो आप लोग कैरम खेलते हैं, है ना, तो देखिएगा उसमें क्या होता है, दो ही एक्सिस। जैसे ये बोर्ड देखिए, इस बोर्ड को देखिए, अब मैं जो लिख रहा हूँ, मैं जो इस बोर्ड पे लिख रहा हूँ, इसमें दो ही एक्सिस है, दो ही एक्सिस है, मैं तो इधर नहीं लिख रहा हूँ ना, देखिए दो ही एक्सिस है, मतलब ये क्या हो रहा है टू डी पे, जब हमें ये जो लिख रहा हूँ ये टू डी पे लिख रहा हूँ, ठीक है, ये थ्री डी नहीं है, ये थ्री डी नहीं है, तो टू डी का मतलब हम लोग वही बात करेंगे कि सिंपल टू एक्सिस में यदि हम लोग का कोई मोशन हो रहा है, so that is called two dimensional motion, two dimensional motion. बात समझ में आ रही होगी, थोड़ा थोड़ा है, बस छोटा छोटा चीज है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि पढ़ाई में ध्यान दीजिए, सारी जो कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कराऊंगा आप लोगों को, ठीक है। सो देखिए ये हो गया आप लोगों का टू डायमेंशन। थ्री डायमेंशनल का मतलब क्या समझ रहे हैं, फ्लाइंग, कोई भी चीज़ फ्लाई कर रहा है, जैसे रूम पे सपोज कुछ भी फ्लाई कर रहा है, कुछ आप मान लेते हैं कि मॉस्किटो फ्लाई हो रही है, हम लोग एयर में कोई गैस मॉलिक्यूल्स फ्लाई हो रहा है, वो गैस मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट हो रहा है, है ना। बात करते हैं एरोप्लेन फ्लाइंग हो रही है, मतलब उसमें क्या हो रहा है, तीनों कोऑर्डिनेट आ रही है, जैसे घर में तीनों coordinate, X Y Z motion, X Y Z motion, तो तुम्हारा एक्स वाई जेड जब मोशन हो, so that is called three dimensional motion, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्री डी मोशन। बात आप लोगों को समझ में आ गई है। तो हम लोग का बेसिकली जो क्लास अभी हम लोग का फोकस रहेगा वो होगा वन डायमेंशनल मोशन पे।
तो हम लोगों की जो क्लास अभी शुरू करेंगे, आज की जो क्लास जो बेसिक फोकस रहेगा distance और displacement में, distance displacement में। फिर हम लोग पढ़ेंगे स्पीड क्या है, वेलोसिटी क्या है, एक्सेलरेशन क्या है। बात समझ में आ रहा होगा। तो उस सब के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की जो हम लोग इसके बाद जो पढ़ेंगे वह distance क्या होती है और displacement क्या होती है। इसको स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग। सो ओके बच्चों, शुरू करते हैं हम लोग distance और displacement. एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर कराने वाला हूं, समझिए। सो distance का मतलब क्या है और displacement का मतलब क्या है, एकदम ध्यान से समझिएगा, ठीक है। Distance वर्ड है मेरे पास, displacement है मेरे पास, इसका दोनों का मीनिंग क्या है अभी आप लोगों को क्लियर हो जाएगी। सो देखिए, distance का मतलब समझिए, सपोज that कि आप जो है कि इस पॉइंट पे है, ए पॉइंट पे, और ये है आपके पास बी पॉइंट। तो यहाँ से जो है कि मैंने रास्ता जो है पाथ जो कवर्ड है, देखिए ध्यान से, मैंने ये रास्ता से पाथ कवर्ड करके जो है कि ये हम लोगों ने बी तक पहुंचा, है ना। मान लीजिए आप कहीं भी जा रहे हैं ना, तो ट्रेवल कर रहे हैं, घूम करके हम लोग जो है जो आपका जो ऑब्जेक्टिव है वहां तक आप लोगों ने पहुंचा है। मैंने हमको यहाँ पर बी जाना है, इसके लिए हम लोगों के लिए जो रास्ता है ये रास्ता हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है। ये रास्ता जो हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं, बात को समझिए, इस रास्ता को जो हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं, तो एक्चुअल हम लोग का क्या हो जाएगा, distance का मतलब कि जो एक्चुअल पाथ कवर्ड, बात को समझिए, एक्चुअल पाथ कवर्ड। Distance का मतलब हम लोग क्या समझ रहे हैं कि एक्चुअल पाथ कवर्ड, जो हम लोग यहाँ पर जो एक्चुअल में जो पाथ हम लोग रास्ता जो तय करेंगे, तो हम लोग का क्या हो जाएगा कि distance का मतलब क्या हो जाएगा कि एक्चुअल पाथ कवर्ड, सिंपल आप बोलिए, by any object by any particle. जो हम लोग actual path covered by any object और एनी पार्टिकल, है ना, समझ में आ रहा है। और displacement क्या होगा, displacement का मतलब इनिशियल टू फाइनल पोजीशन, सीधा सीधी बात, shortest path, initial to final position. देखिए ध्यान से, initial to final position, initial position, initial to final position, मतलब शॉर्टेस्ट रूट का यदि हम लोग बात करते हैं, शॉर्टेस्ट जो हम लोग का पाथ बात बोलेंगे, जो शॉर्टेस्ट पाथ, तो displacement में हम लोग क्या लिख सकते हैं कि it is the shortest path covered, shortest path covered by any object और पार्टिकल। बात समझ में आ रही है ना। तो हम लोगों ने क्या देखा कि distance में कोई डायरेक्शन नहीं है, there is no direction in case of distance. So what is this? So this is a scalar quantity. So distance is a scalar quantity. क्या है ये? Scalar quantity है। बात समझ में आ रही होगी आपको, scalar quantity है। लेकिन in case of displacement there is magnitude as well as direction, because this is the initial to final, so this is the direction, there is the fixed particular direction. So here displacement is a vector quantity. Displacement is a what? Vector quantity.
क्लियर है आप लोगों को? Vector quantity समझ में आ गया है? क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, डायरेक्शन हो रही है, एक हम लोग पार्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। देखिए छोटी छोटी बात है, लेकिन एक्चुअली क्या है कि आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन बताना जरूरी है, ठीक है। तो एक चीज आप समझिए तो कि जो हम लोग distance का जो बात करेंगे तो distance तो कुछ ना कुछ तो होगा, लेकिन displacement का देखिए मतलब हम लोग क्या कहने का मतलब क्या है कि जो distance होगा can not be zero. हम लोग distance का यदि बात करते हैं तो can not be zero, can not be zero. लेकिन यदि हम लोग displacement का बात करेंगे तो displacement का मतलब क्या होता है कि हम लोग कहीं से घूम करके उस इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन भी तो जा सकते हैं ना। बात को समझिए, हम लोग यदि उल्टा डायरेक्शन में यदि हम लोग गए तो हम लोग का क्या होगा, इस डिक्रीज कर रहा है, मतलब इस पोजीशन में यदि उसी पोजीशन में यदि हम लोग चल जाते हैं तो हम लोग का क्या हो जाएगा, उस समय displacement zero होगी। तो displacement जो हो सकता है zero भी हो सकता है, displacement हम लोग का positive भी हो सकता है, displacement हम लोग का negative भी हो सकती है। बात को समझिए, displacement तो हम लोग बोल सकते हैं can be zero, displacement क्या बोल सकते हैं कि can be zero. छोटा छोटा चीज है जो आज क्लियर हो जाएगी आप लोगों को। तो displacement में हम लोग क्या देख रहे हैं कि displacement zero हो सकती है और positive और negative भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि हम लोग यदि इसका अपोजिट जाएं, स्ट्रेट लाइन में जाएं, अपोजिट जाएं, तो positive और negative भी can be zero और बोल सकते हैं क्या, can be positive and negative. बात को समझिए, positive भी हो सकती है और negative भी हो सकती है। समझ में आ रहा है आप लोगों को, ठीक ना। लेकिन यदि हम लोग बात करेंगे कि distance का, तो can never be negative. ये क्या हो जाएगा, can never be negative, can never be negative. ये negative नहीं होगी क्योंकि distance है ना, ये तो टोटल पाथ जो है बात कर रहे हैं, टोटल पाथ। लेकिन हम लोग displacement में तो कुछ भी कर सकते हैं भाई, हम स्ट्रेट गए हैं फिर हम लोग घूम करके स्ट्रेट आ गए हैं, है ना, तो इसी पोजीशन पे आ गए, तो हम लोग देखिए distance डिक्रीज कर रहा है तो negative भी हो सकती है, zero भी हो सकती है और positive भी हो सकती है। बात समझिए, क्लियर हो रही है। सो ये जो है distance का यदि हम लोग बात करते हैं तो ये distance जो होगा, बात को समझिएगा, distance सिंपल सा बात कर रहे हैं, ठीक ना। तो ये ठीक है, एक पॉइंट हो गया, ये सारी चीज़ क्लियर है। तो छोटी छोटी चीज़ है, आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग बात करते हैं डियर स्टूडेंट, समझने का कोशिश कीजिए, distance है, displacement है, ये छोटे छोटे चीज़ क्लियर है। अब देखिए कुछ आप लोगों को छोटे से क्वेश्चन दे रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे कि मैं बात करूँ, यहाँ पे इसको रहने देता हूँ, ठीक है। जैसे कि देखिए अब हम लोग बात करते हैं कि सपोज that uh, हम लोगों ने एक सर्कुलर मोशन कर रहा हूँ, ठीक है, देखिएगा ध्यान से, ठीक है। अब यदि हम लोग बात करते हैं कि ये आपका रेडियस आर है, ये आप ए पॉइंट पे है, ये बी पॉइंट पे है, ठीक है। तो यदि कोई आपसे पूछे कि बताइए कि ए पॉइंट से लेकर के बी पॉइंट, मतलब आप ए से लेकर के बी तक में यदि हम लोग मूव करते हैं, मतलब ए से यदि आप बी में मूव करते हैं तो बताइए कि distance क्या होगा। क्वेश्चन में कहा गया है कि distance बताइए कि क्या होगा। तो आपने जो, जो ट्रेवल किए हैं, जो पाथ कवर किए हैं, वो क्या है, एक सिंपल सा सर्कल है, मतलब सेमी सर्कल है। मतलब ये जो कन, ये सरकमफ्रेंस क्या होती है, टू पाई आर. तो लेकिन हम लोगों ने हाफ ट्रेवल किया है तो distance हो जाएगी आपका टू पाई आर. बताइए क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट है क्या? नहीं होना चाहिए। अब यदि हम लोग displacement का बात करते हैं, किसका बात करते हैं, displacement का। सो displacement के बारे में आप क्या कहेंगे, इनिशियल पॉइंट यहाँ से लेकर के शॉर्टेस्ट पाथ, शॉर्टेस्ट पाथ ये हो रही है ना, तो क्या हो जाएगी, R plus R, R plus R is equal to two R. बोलिए क्लियर है ना। अब यदि यही चीज को ये कहा जाता है कि आप ए टू जो है कि ए का बात कीजिए, मतलब ए पॉइंट से आकर के ए पॉइंट में, तो आपको किस समझ में आ गया है कि जो हम लोग के distance हो जाएगी पूरे, सॉरी ये, ये आधा होगा, ये टू, ये आधा के लिए सेमी सर्कल है। तो हम लोग यदि बात करेंगे distance का तो टू पाई आर हो जाएगी, क्योंकि हम लोगों ने पूरा एक सरकमफ्रेंस कवर कर लिया। यदि हम लोग displacement का बात करते हैं, किसका बात करेंगे, displacement का, तो बताइए हम लोग जहां पर थे वहीं पर आ गए हैं, जिस पॉइंट में थे उस पॉइंट पे ही आ गए हैं, तो क्या हो जाएगी, इज इक्वल टू zero हो जाएगी। बोलिए कोई डाउट है इसमें जो मैंने अभी बताया? ठीक है। अब समझिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। आप लोग जो है कि इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो देखिए यदि हम लोगों ने तो यह सर्कल के बारे में समझा, ठीक है। तो देखिए अब यदि मैं बात करता हूँ आ, कि सपोज that कि हम लोग ऐसा मूवमेंट कर रहे हैं, ध्यान से समझिएगा, छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को तुरंत क्लियर कर रहा हूँ। देखिए यदि मेरे पास इस सर्कल का ही मैं अभी बात कर रहा हूँ, छोटा सा कॉन्सेप्ट है। आ, ये देखिए ध्यान से, आप यहाँ से लेकर के ये देखिए ये चीज़, ठीक है, यहाँ ये एंगल आपका 90 डिग्री है, क्या है ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है। आप ये ए पॉइंट पे है और ये आप यहाँ पर बी पॉइंट पे है, ठीक है। अब यदि कोई पूछे कि बताइए तो कि इसका जो हम लोग बात करेंगे displacement बताइए कि ए से बी में क्या displacement होगा, बताइए ए से बी में क्या displacement होगा, तब तो आप आसानी से बता सकते हैं कि ए से बी में क्या displacement होगा। क्यों? क्योंकि ये तो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, ये तो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, ये 90 डिग्री राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ए बी है, है ना, और ये आपका आर है और ये आपका आर है, तो इसमें कोई शक ही नहीं है। आप तो आसानी से बता दीजिएगा कि सर पाइथागोरस थ्योरम लगा देते हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगा देते हैं तो आसानी से निकल जाएगा, इसमें क्या इतनी बड़ी बात है। तो बात तो सही है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो सिंपल है। तो A B is equal to root two R होगी, तो एकदम करेक्ट है इसका आंसर कि भाई करेक्ट है। लेकिन यदि कभी ऐसा पूछ दे तो क्या कीजिएगा बताइए, क्या मतलब, यदि हम लोग 90 डिग्री नहीं लेकर के 30 डिग्री पूछ दे या कोई भी थीटा हम लोग जनरलाइज बताते हैं, ठीक है, ये जो क्वेश्चन आपके पास है अभी, अब जो है ये घूम करके ये थीटा पे आ गया। अब थीटा कुछ भी हो सकती है, थर्टी हो, नाइन्टी हो, एक जनरलाइज मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। ये आपका आर है, ये आपका आर है, इसका डायरेक्शन ऐसे है। अब ये जो है शॉर्टेस्ट पाथ जो बात कर रहे हैं, तो आप बताइए कि बोलेगा कि displacement बताइए। अब तो क्या कीजिएगा, आप तो पाइथागोरस थ्योरम नहीं लगा पाइएगा आप, क्या अब तो पाइथागोरस थ्योरम नहीं लगेगी। तो इस टाइप के केस में हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, जब हम लोग का एक पार्टिकुलर एंगल में, कुछ भी एंगल में पूछ दे कि हम लोग मूव कर रहे हैं, ये 120 डिग्री हो गया, अरे ये 45 डिग्री हो गया, या कुछ भी हो गया, तब कैसे कीजिएगा, तब कैसे कीजिएगा, ये चीज़ आप सोचिए थोड़ा आप लोग। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं था, यहाँ तक में भी कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन जब थ्री आ जाएगा तो क्या कीजिएगा। देखिए अब वेक्टर के बारे में याद कीजिए, हम लोग वेक्टर के बारे में जब पढ़े थे तो यहाँ पर क्या हो रहा है ध्यान से देखिएगा, ये एक वेक्टर ऐसे जा रही है और एक वेक्टर ऐसे जा रही है, ठीक है। तो मैंने आप लोग को बताया था कि जो ये हेड से जाए, ये देखिए टेल से हेड, और इसका जो टेल से लेकर के जो ये हेड, ठीक है, और फिर जो ये वेक्टर जो मिलती है ये रिजल्टेंट कहलाती है। क्या कहलाती है ये? रिजल्टेंट कहलाती है। तो मान लेता हूँ कि ये आपका अभी आर वन है और ये आपका are to है और ये मान लेते हैं कि डी है जो displacement है। पढ़े हैं ना वेक्टर एडिशन, जो रिजल्टेंट का फॉर्मूला बताया था, एडिशन में क्या बताए थे याद कीजिए। एडिशन में बच्चों आपको यदि याद होगा तो सोचिए, P square plus Q square plus two P Q cos theta पढ़ाए थे, याद कीजिए, है ना। यही चीज़ आप लोगों को मैं बताया था, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर देखिए कि जो दो वेक्टर है, हम लोग एक्चुअली ये क्या हो रही है कि देखिए ये आर वन, देखिए ध्यान से, आर वन और plus D, plus D is equal to R two हो रही है ना। तो ये जो डी है एक्चुअल में क्या है, R two minus R one है, मतलब वेक्टर का सब्ट्रैक्शन हो रहा है। तो सब्ट्रैक्शन के केस में जो ये फॉर्मूला है वो क्या हो जाती है, are is equal to, ध्यान से समझिएगा, हम लोग यहाँ पर आर नहीं लिख करके आप जो इसके लिए निकाल रहे हैं डी के लिए, ये हम लोग दो वेक्टर, हम लोग को पहले एडिशंस के लिए फॉर्मूला है R one plus R two, लेकिन यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, सब्ट्रैक्शन है। तो इसमें हम लोग का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, देखिए ध्यान से देखिएगा, आर वन का स्क्वायर प्लस are to का square minus two R one R two cos theta, ठीक है। वेक्टर तो पढ़िए थोड़ा आप लोग, यदि नहीं पढ़े तो पढ़िए, ठीक है। तो देखिए एकदम सिंपल सा है, सोचने का नहीं है ज़्यादा, सारा चीज़ आसानी से होगा, बस ज़रूरत है अटेंटिव होने का आप लोगों को। फिर देखिएगा पढ़ाई, मैं बार बार कह रहा हूँ कि पढ़ाई ज़्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन मेहनत करना पड़ेगा। ये नहीं कि आप सोचिएगा कि बस हम पढ़ रहे हैं, थोड़ा थोड़ा पढ़ रहे हो, इसे नहीं चलेगा। तो देखिए ये सब तो आर वन are to बराबर है, तो R square plus R square minus two R one R two, तो आर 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 स्क्वायर हो गया, कॉस थीटा हो जाएगी, ठीक है। देखिए आर स्क्वायर आर स्क्वायर मिला करके क्या हो जाएगा, टू आर स्क्वायर और माइनस टू आर का square cos theta. Two R square को कॉमन निकालिए इसको, ठीक है, कॉमन निकालिए, two R square two R common निकलेगा ना, है ना। तो कॉमन निकलेगा तो क्या होगा, ये देखिए ध्यान से, ये आर बाहर आ जाएगा, सोच रहे हैं ना, अच्छे से सोचिए, आर स्क्वायर बाहर आ जाएगा, ध्यान से देखिए, टू ये क्या हो जाएगा, टू आर स्क्वायर मैंने कॉमन निकाल दिया हूँ, वन माइनस कॉस थीटा। हाँ, अब ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला आ गया। अब देखिए ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला याद रखना होगा, ये फॉर्मूला क्या है, one minus cos theta is equal to, याद रखिए two sine square theta by two. इस फॉर्मूला को याद कर लीजिए आप लोग, ठीक है। ऐसे ट्रिगोनोमेट्री यदि पढ़ाई कर रहे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। One minus cos theta is equal to two sine square theta by two. ध्यान से देखिए, अब ये वन माइनस कॉस थीटा के जगह में हम लिख सकते हैं ना, देखिए R two into two sine square theta by two, तो टू टू निकल जाएगा यहाँ पर, तो d is equal to two हो जाएगा, आर हो जाएगी, और ये साइन स्क्वायर तो साइन थीटा बाय टू हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक जनरल फॉर्मूला हम लोगों के पास आया है कि जब कोई सर्कल में यदि हम लोगों का कुछ भी एंगल दे दे, कुछ भी एंगल दे दे, देखिए ना आप 90 जो है ना, अभी लोग 90 वाला निकाले थे ना, देखिए तो यहाँ पर 90 के लिए कितना आया था, इतना आया था ना, चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए ना। देखिए यहाँ पर आप लोग पुट कीजिए, यहाँ पर पुट कीजिए theta is equal to 90 degree, तो थीटा 90 में 45 होगी, साइन 45 होगा कि नहीं होगा बोलिए, टू आर साइन 45, तो साइन 45 क्या होता है, one by root two, so two R into one by root two, ये ऊपर आ जाएगा रूट टू, रूट टू कट जाएगा तो रूट टू हो जाएगा, तो रूट टू आर. देखिए आया है, देखिए आया है। तो हम लोग वेरीफाई भी कर लिए फॉर्मूला को कि भाई अब कुछ भी डिग्री दे दे, कुछ भी कंपटीशन में कुछ भी डिग्री आ जाए, हम लोग आसानी से सॉल्व कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ 30 दे, 120 डिग्री दे या कुछ भी दे, यहाँ पर यदि हम लोग का 30 डिग्री, 45 डिग्री कुछ भी दे दे, 120 डिग्री मान लीजिए यहाँ पर पूछ दे कि 120 डिग्री, तो ये 120 डिग्री तो क्या हो जाएगा थीटा। मान लीजिए कि हम लोग का जब अब, अब जब मान लीजिएगा ऐसा मोशन हो गया है ना, अब बोल दे कि इससे चल गया, इससे चल गया, 120 डिग्री हो गया, क्या हो गया, अब बताइए कि ये क्या होगा, है ना, ये 120 थीटा इज इक्वल टू कितना दे दिया, 120 डिग्री, तो बताइए कि displacement कितना होगा, displacement कितना होगा, displacement कितना होगा। तो सिंपल है, तो क्या करेंगे, d is equal to two R sine theta by two, तो two R sine theta by two मतलब एक सौ बीस बाई टू सिक्सटी डिग्री, तो साइन सिक्सटी आप लोगों को पता होगा रूट थ्री बाई टू, तो two R root three by two होगा कि नहीं होगा बोलिए, कट गया, कट गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऐसे देखिए कंफ्यूज मत कीजिए, ऐसे बना दिया मैंने, आ, रूट थ्री आर। तो इस टाइप से जो है कि आप कुछ भी कहीं भी सर्कल में कुछ भी हो, ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, सबसे अच्छा है कि आप इसको याद ही कर लीजिए, two R sine theta by two, ठीक है। तो distance और displacement बहुत ही सिंपल सा जो है कि मैंने आप लोग को आज का कॉन्सेप्ट में बताया हूँ, ठीक है।
बेसिक था आज KINEMATICS का स्टार्ट किया हूँ, तो बस थोड़ा सा टॉपिक आप लोगों को टच करके मैं distance और displacement का कॉन्सेप्ट को क्लियरली बता दिया हूँ कि distance क्या होती है, displacement क्या होती है। कि एक छोटा सा क्वेश्चन जो है कि बेसिक क्वेश्चन, ऐसे तो छोटा मोटा ट्रायंगल में मूव करते हैं ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, जब क्वेश्चंस आप लोग को कराऊंगा तो भी हो जाएगी, लेकिन मैंने सोचा कि ये क्वेश्चन थोड़ा आप लोगों को करा दूं, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, आप लोगों को जो है कि KINEMATICS स्टार्ट कर दिया हूँ। आप जो है कि सीरियली KINEMATICS की बहुत सारी लेक्चर बनेगी, लेकिन आप लोगों को थोड़ा मन से पढ़ना होगा। ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा अब जो है कि पूरा मन से सोचिए कि पढ़ना है, ठीक है, ठीक है। तो okay bye bye all of you, देख लीजिए थोड़ा सा। तो ओके बाय बच्चों, all of you take care बच्चों।